नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। कल की वीडियो में आपने हिंदी भाषा शब्दों की व्युत्पत्ति के विषय में आपने जो देखा था, उसके आगे वर्णमाला से संबंधित प्रकरण आता है। यह वीडियो लेखपाल, Police T T C C TET, super TET जैसी परीक्षाएँ जो भी हैं, इसमें हिंदी से संबंधित जो विषय आता है उससे संबंधित ये वीडियो है और इसमें वर्णमाला से संबंधित ये वीडियो तैयार किया गया है। तो सबसे पहले कल जो आपने देखा कि हिंदी भाषा की व्युत्पत्ति कैसे हुई, भाषा शब्द की व्युत्पत्ति कैसे हुई, हिंदी का प्रादुर्भाव कहाँ से हुआ, ये सब आपने देखा। अब जो हिंदी वर्णमाला है वो हिंदी वर्णमाला संबंधित कई सारे टॉपिक पढ़ने को मिलते हैं। हिंदी वर्णमाला से संबंधित जैसे वर्ण विचार है, वर्ण विचार में स्वर व्यंजन वर्णों की संख्या वगैरह, इसमें ही आप पढ़ेंगे अघोष सघोष अल्पप्राण महाप्राण व्यंजन वगैरह। प्रयत्न के आधार पर, मात्रा के आधार पर, श्वास के मात्रा के आधार पर कई प्रकार से इसमें प्रश्न बनते हैं। तो सबसे पहले आज हम देखते हैं वर्ण विचार। तो वर्ण विचार से अगर हम बात करें तो सबसे पहले अगर हम व्याकरण के अंग को लेकर से आपसे अगर चर्चा करें कि व्याकरण के अंग कितने हैं, तो व्याकरण के जो अंग माने गए हैं, व्याकरण के अंग तीन। इसमें आपका पहला आता है वर्ण, उसके बाद शब्द, उसके बाद वाक्य। तो वर्ण जो है वो व्याकरण का सबसे छोटा अंग है, वाक्य व्याकरण का सबसे बड़ा अंग है। तो व्याकरण जो होता है, व्याकरण जो शास्त्र है, वो उसके जो तीन प्रमुख अंग माने गए हैं, तीन प्रमुख जो उसके भाग हैं, तीन अंग हैं, पहला वर्ण है, दूसरा शब्द है और तीसरा वाक्य है। ये तीनों, ये दोनों ही शब्द, ये दोनों ही शब्द, शब्द और वाक्य वर्ण से ही निर्भर करते हैं। इससे ये है कि अगर हम शब्द की आपको परिभाषा बताएं तो शब्द की परिभाषा क्या हो सकती है। शब्द की परिभाषा वर्णों का सार्थक समूह शब्द कहलाता है और शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। अगर इसकी परिभाषा आप लोग बनाना चाहें तो आप लोग आसानी से बना सकते हैं परिभाषा। शब्द का सार्थक समूह वर्ण होता, वाक्य होता है और वर्णों का सार्थक समूह शब्द कहलाता है। वर्णों का सार्थक समूह शब्द कहलाता है और शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। ये वाक्य व्याकरण का सबसे बड़ा अंग है, वर्ण व्याकरण का सबसे छोटा अंग माना जाता है। अब यहाँ से आपका ये जो है शब्द भाषा की सबसे छोटी इकाई, ये प्रश्न अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। तो अक्सर लोगों के मन में ये मतभेद बना रहता है, वर्ण है या ध्वनि है। तो वैसे तो भाषा की जो सबसे छोटी इकाई है वो ध्वनि ही मानी जाती है।
वर्ण जो है, जब हम ध्वनि को कोई ना कोई एक लिपिबद्ध रूप दे देते हैं तो जब वो कोई एक लिपि बन जाती है, तब वो भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण मानी जाती है, वरना भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि है। ध्वनि जो है एक मौखिक इकाई के रूप में जानी जाती है। जो हम जैसा बोलते हैं, जो आप हमारी वर्णों को जो आप सुन रहे हैं, वो एक ध्वनि के माध्यम से सुन रहे हैं। तो इस हिसाब से भाषा की छोटी इकाई ध्वनि कहलाती है। अगर उस ध्वनि को कोई एक हम रूप दें, जैसे हम कहें का, तो का को मैंने एक लिपिबद्ध रूप दिया तो ये आपका हो जाता है वर्ण। तो यहाँ से आपकी हो जाती है भाषा की सबसे छोटी इकाई। तो ध्वनि जो है वो मौखिक इकाई मानी जाती है और वर्ण जो बनता है वो भाषा की लिखित इकाई मानी जाती है। तो यहाँ देखिए मैंने इससे संबंधित कुछ पॉइंट लिखे हुए हैं जो आपको समझ में आएंगे। जैसे ये पहला पॉइंट है, भाषा की सबसे छोटी इकाई लिखित वर्ण है, भाषा की सबसे छोटी मौखिक इकाई ध्वनि है। अब एक ये जो तीसरा जो विकल्प है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो भाषा की जो सबसे छोटी इकाई, अगर आपके पास विकल्प दिए हों वर्ण, ध्वनि या दोनों या इनमें से कोई नहीं, तो अब आप इसमें ज़्यादा भ्रमित होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो अंग है वो व्याकरण का सबसे छोटा अंग वर्ण ही है। तो ऐसे भाषा की जो सबसे छोटी इकाई मानी जाती है वर्ण ही मानी जाती है। अगर आपका प्रश्न इस तरीके से आए कि भाषा की सबसे छोटी लिखित इकाई तो वर्ण करेंगे, भाषा की सबसे छोटी मौखिक इकाई तो ध्वनि करेंगे। अगर आपका प्रश्न सीधा सीधा ये आए जिसमें ना लिखित का वर्णन किया गया हो ना मौखिक शब्द का वर्णन किया गया हो, सीधा प्रश्न इस तरीके से हो कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है तो वर्ण। अब इसमें आपके आगे हैं कि अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। अर्थ के आधार पर, अर्थ किसी वर्ण का, कोई भी वर्ण सार्थक नहीं होता है। वर्ण को जब एक कोई हम समूह के रूप में व्यक्त करते हैं, वर्णों का जब कोई एक सार्थक समूह आता है तब वो एक शब्द बनता है, उसका जो अर्थ निकल के आता है, यानी कि इससे स्पष्ट होता है कि अर्थ के आधार पर भाषा की जो सबसे छोटी इकाई होगी वो होगी शब्द। अब आपका जो पांचवा बिंदु है, पांचवा पॉइंट है जो भाव या भावार्थ के अनुसार भाषा की सबसे छोटी इकाई। भाव या भावार्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई, ये यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है वाक्य। भाव या भावार्थ जैसे जो आपके मुहावरे, लोकोक्तियाँ वगैरह हैं, या कोई बड़ा सा कोई वाक्य लिखा हो जिसमें शब्दों के अनेक समूह हों, सार्थक शब्दों का समूह हो, तब वो एक वाक्य का निर्माण करता है। तो उस वाक्य का पहले हम उसका भाव निकालते हैं, उसके आधार पर, उस भाव के आधार पर उसका हम अर्थ निकालते हैं। तो ऐसे अगर आपसे पूछा जाए कि भाव या भावार्थ के अनुसार या इसके आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई, तो इसकी छोटी इकाई होगी वाक्य। अगर पूछा जाए कि भाषा की सबसे बड़ी इकाई, या भाषा का अंग कौन सा है, भाषा का बड़ा अंग कौन सा है तो वाक्य है। या व्याकरण की बड़ी इकाई या व्याकरण का बड़ा अंग कौन सा है तो भी वाक्य है। लेकिन अगर आपसे प्रश्न इस तरीके से पूछा जाए, भाव या भावार्थ के अनुसार भाषा की छोटी इकाई क्या होगी तो भी वाक्य, भाषा की बड़ी इकाई क्या होगी तो वाक्य, व्याकरण का बड़ा अंग क्या होगा तो भी वाक्य। इन सारे प्रश्नों के उत्तर आप प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ के ही करें। इसके बाद जो आपका अगला बिंदु आता है वर्ण। वर्ण को दो वर्गों में विभाजित किया जाता है, स्वर और व्यंजन। अगर हम इन दोनों में अंतर स्पष्ट करके आपको बताएँ, स्वर और व्यंजन। स्वर जो होते हैं वो पूर्ण रूप से स्वतंत्र कहलाते हैं, ये किसी भी अन्य स्वर की सहायता से इनका उच्चारण नहीं किया जाता है। लेकिन जो व्यंजन वर्ण होते हैं, व्यंजन वर्ण ये स्वतंत्र नहीं होते हैं, इनका जो उच्चारण करते हैं वो स्वरों की सहायता से किया जाता है। तो यहाँ से वर्ण के दो भेद निकल के आते हैं। वर्ण के दो भेद आपके होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर को अभी मैंने आपको बताया कि स्वर पूर्ण रूप से स्वतंत्र होते हैं। स्वर के उच्चारण के लिए, स्वर वर्णों के उच्चारण के लिए किसी अन्य वर्ण की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन जब हम व्यंजन वर्णों का जब उच्चारण करते हैं तो किसी न किसी स्वर की सहायता से करते हैं। जैसे अगर हम का का उच्चारण करें तो का के उच्चारण में आ स्वर की सहायता मुझे लेनी पड़ रही है। यदि का इस तरीके से लिखा हो तो इस का का उच्चारण करना बहुत ही कठिन है, क्योंकि ये आधा का, ये हलंत का बना हुआ है। तो जितने भी सारे व्यंजन वर्ण होते हैं सभी की प्रकृति हलंत होती है, सभी व्यंजन वर्ण हलंत वर्ण कहलाते हैं। प्रश्न यहाँ से बनता भी है कि हलंत वर्ण कौन से होते हैं, तो व्यंजन वर्ण जितने हैं सारे हलंत वर्ण होते हैं और व्यंजन वर्णों की प्रकृति हलंत होती है। तो इनका जो उच्चारण जो हम करते हैं किसी न किसी स्वर की सहायता से करते हैं। यदि हम इस का के साथ कोई स्वर लगा दें, जैसे हम इसके साथ ये स्वर लगाया दीर्घ आ, तो इस का का मैंने उच्चारण किया दीर्घ आ की सहायता से, यानी कि जो भी आपके जितने भी व्यंजन वर्ण हैं सभी स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं। इसके बाद आगे आपके आते हैं स्वरों का विभाजन। तो स्वरों का विभाजन कुछ इस प्रकार से किया हुआ है। सभी को जैसे पता है कि स्वर को कितने भागों में बांटा गया है या स्वर के कितने प्रकार होते हैं या स्वर को कितने भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। तो यहाँ पर मैंने ये लिखा हुआ है, मात्रा या उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर, यानी कि जो स्वर हैं उसमें जो मात्राएं प्रयुक्त होती हैं उनके उच्चारण में जो समय लगता है उनके आधार पर जो स्वर होते हैं वो तीन प्रकार के, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। दीर्घ ह्रस्व स्वर जो है, ह्रस्व स्वर की अगर हम केवल बात करें, केवल और केवल ह्रस्व स्वर तो ह्रस्व स्वर को हम लघु स्वर भी कहते हैं, छोटा भी कहते हैं और ये एकमात्रिक स्वर कहलाते हैं। इन्हीं को मूल स्वर भी कहते हैं। इनकी जो संख्या होती है चार, और ये चार जो मूल स्वर हैं, आ, ई, उ, री, ये चारों ह्रस्व स्वर होते हैं और यही चारों मूल स्वर कहलाते हैं। यही चारों एकमात्रिक स्वर होते हैं। यहाँ से प्रश्न बनता है कि हिंदी वर्णमाला में मूल स्वरों की संख्या कितनी है? तो हिंदी वर्णमाला मूल स्वरों की संख्या होती है चार। ये हमें कतई भूलना नहीं है, हमेशा याद रखना है कि हिंदी वर्णमाला में मूल स्वरों की संख्या या ह्रस्व स्वरों की संख्या चार होती है। इसके बाद जो आपके जो दीर्घ स्वर हैं, दीर्घ स्वर को हम कहते हैं गुरु स्वर या बड़ा या संधि स्वर। संधि स्वर इसलिए कहा जाता है कि ये जो दीर्घ स्वर होते हैं किन्हीं ना किन्हीं दो वर्णों की सहायता से बनते हैं, किन्हीं ना किन्हीं दो वर्णों के संधि करने से इनका निर्माण होता है। जैसे ये जो ये दीर्घ आ है, ये ह्रस्व आ, धन ह्रस्व आ, जब इसकी इस जगह संधि हुई तो आपका बना दीर्घ आ। तो इस हिसाब से ये जो दीर्घ स्वर हैं वही संधि स्वर कहलाते हैं और इन्हीं स्वरों को द्विमात्रिक स्वर भी कहा जाता है। दीर्घ स्वर जो है उनकी संख्या सात है, जिसमें आपका दीर्घ आ, दीर्घ ई, दीर्घ उ, ए, ऐ, ओ, औ। और इसमें जो आपके जो बाद वाले जो हैं ए, ऐ, ओ, औ, जो आप इतना भाग जो देख रहे हैं ए, ऐ, ओ, औ, यही आपके संयुक्त स्वर भी कहलाते हैं। संयुक्त स्वर ए, ऐ, ओ, औ, यहाँ से अगर संयुक्त स्वरों की संख्या आपसे पूछी जाए तो संयुक्त स्वरों की संख्या होती है चार, ए, ऐ, ओ, औ। ए का यदि आपसे पूछा जाए कि ए का निर्माण कैसे होता है तो आ धन ई मिलके आपका बनता है ए, आ धन ए से बनता है आपका ऐ, इसलिए ये आपके संयुक्त स्वर कहलाते हैं। बचे हुए जो दो हैं तो आ धन उ आपका बनता है ओ, आ धन ओ से आपका बनता है औ। तो ये जो चारों हैं ए, ऐ, ओ, औ, ये संयुक्त स्वर भी कहलाते हैं। तो अगर आपसे हिंदी वर्णमाला माला से संबंधित अगर प्रश्न पूछा जाए कि मूल स्वर कितने हैं तो चार हैं, ह्रस्व स्वर कितने हैं तो भी चार हैं, दीर्घ स्वर कितने हैं या गुरु स्वर कितने हैं तो आपके सात हैं। अब आपका तीसरा भेद जो है प्लुत स्वर, ये त्रिमात्रिक स्वर कहलाता है। इन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर की अपेक्षा तीन गुना समय लगता है। जैसे अगर हम ओम का उच्चारण करें तो इसमें ओ के बाद जो ये अवग्रह लगा हुआ है ये त्रिमात्रिक स्वर कहलाता है। जैसे राम, अगर हम राम इस तरीके से लिखें राम। तो राम यानी कि ज़ोर से हम इसका उच्चारण करना पड़ता है तो ये कहलाते हैं प्लुत स्वर। प्लुत स्वर जो हैं, केवल ये स्वर संस्कृत वर्णमाला में प्रयुक्त तो किए जाते हैं, संस्कृत वर्णमाला में प्रयुक्त होते हैं। अब इससे संबंधित आपके जो प्रश्न बनते हैं, एक बार हम फिर से आपको यहाँ पर हम बतला देते हैं कि जो आ, ई, उ, री, ये आपके मूल स्वर कहलाते हैं। दीर्घ आ, दीर्घ ई, दीर्घ उ, ए, ऐ, ओ, औ, ये आपके दीर्घ स्वर कहलाते हैं। आ, ई, उ, री ये आपके मूल स्वर या ह्रस्व स्वर कहलाते हैं। मूल स्वरों की संख्या, ह्रस्व स्वरों की संख्या चार है और दीर्घ स्वरों की संख्या सात है। अब यहाँ से जो आपके स्वर से संबंधित जो प्रश्न बनते हैं, अक्सर मतभेद रहता है लोगों के मन में, तो यहाँ अब कतई बिल्कुल भ्रमित होने की आपको आपको आवश्यकता नहीं है। जो हिंदी में स्वर का प्रश्न ये है कि हिंदी में स्वर कितने हैं, तो ग्यारह। हिंदी के स्वर कितने हैं, तो दस। हिंदी के स्वर इसलिए क्योंकि इसमें जो री जो है वो संस्कृत वर्णमाला से लिया गया है, इसलिए हिंदी के स्वर दस हैं, हिंदी में स्वर ग्यारह हैं। अगर प्रश्न ये भी पूछे कि हिंदी में कुल स्वर कितने हैं तो भी ग्यारह हैं। अगर प्रश्न इस प्रकार से आए, यहाँ पर किसी भी भाषा का जिक्र ना किया जाए प्रश्न में, ना संस्कृत लिखा हो ना हिंदी लिखा हो, केवल प्रश्न इस तरीके से हो कि स्वर कितने होते हैं या कुल स्वर कितने होते हैं, तो कुल स्वर आपके तेरह होते हैं, क्योंकि आपके हिंदी वर्णमाला में दो स्वर प्लुप्त स्वर और होते हैं, लिरी और विरी, जिनका उच्चारण नहीं होता है, ना ये हिंदी वर्णमाला में रखे गए हैं। तो केवल चाहे आपके लेखपाल के एग्ज़ाम हो, चाहे पुलिस के एग्ज़ाम हो, या अन्य कोई भी प्रतियोगी ऐसी एग्ज़ाम हो जैसे हिंदी विषय संबंधित प्रश्न आते हैं, तो उससे अगर स्वर से संबंधित प्रश्न आता है कि हिंदी में स्वर कितने हैं या हिंदी में कुल स्वर कितने हैं, तो इससे आपको भ्रमित होने की आवश्यकता नहीं है। हिंदी में स्वरों की संख्या केवल और केवल ग्यारह। इसके बाद आपके आते हैं व्यंजन। तो व्यंजन वर्णों की संख्या होती है तैंतीस, और व्यंजन वर्णों को तीन भागों में बांटा गया, आपके स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊस व्यंजन। स्पर्श व्यंजन जो है इनकी संख्या पच्चीस है और ये का से मा तक। स्पर्श व्यंजनों में पांच वर्ग होते हैं और प्रत्येक वर्ग में पांच पांच वर्ण, पांच वर्ग का, चा, टा, ता, पा, और प्रत्येक वर्ग में पांच पांच वर्ण होते हैं। जैसे का का वर्ग जैसे अगर हम लें तो का, खा, गा, घा, इंगा, चा, छा, जा, झा, इया, टा, ठा, डा, ढा, अड़ा, ता, था, दा, धा, ना, पा, फा, बा, भा, मा। इस प्रकार से का से लेकर के मा तक जितने भी व्यंजन वर्ण होते हैं सारे स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं, क्योंकि इन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में हमारे मुख की जिह्वा मुख के अंदर किन्हीं न किन्हीं अंगों को स्पर्श करते हुए उच्चारण करती है। तो ये स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं और इनकी संख्या होती है पच्चीस। इसके बाद इसका जो दूसरा भाग है व्यंजन का, अंतस्थ व्यंजन, इनकी संख्या है चार और ये अंतस्थ व्यंजन होते हैं या, रा, ला, वा। इसके बाद आपका तीसरा जो भाग है उस व्यंजन, उस व्यंजन वर्णों की संख्या भी चार होती है, सा सा सा, हा। इसमें ये जो ये वाला सा है ये तालव्य सा कहलाता है, ये मूर्धन्य सा कहलाता है और ये आपका दंत सा होता है, ये आपका दंत सा होता है। और हा ये आपका ये कंठ वर्ण है। हा का जो उच्चारण स्थान है वो कंठ है और हा को और अन्य भी कई नाम से पुकारते हैं, वो आपको अगली वीडियो में बताया जाएगा। हा को जैसे संघर्षी वर्ण है या ऊष्म संघर्षी, काकल्य वर्ण, कई नामों से पुकारते हैं। हा को कंठ वर्ण भी कहते हैं। तो अब हम इस इन सा जो ये तीन जो सा हैं, इन सा के उच्चारण में हम लोगों को विशेष ध्यान रखना है। ये जो सा है पहला, ये तालव्य सा कहलाता है। ये सा दूसरा वाला, ये आपका मूर्धन्य सा कहलाता है। और ये जो सा है आपका तीसरा वाला, ये आपका दंत सा कहलाता है। इसके बाद आपके आते हैं अयोगवाह। अयोगवाह से संबंधित जो भी प्रश्न बनता है, एक तो प्रश्न आपका यही बनता है कि हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह कितने हैं, तो हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह दो हैं, लेकिन संस्कृत वर्णमाला में अयोगवाह वर्णों की संख्या चार मानी गई है। लेकिन यहाँ आपको केवल दो अयोगवाह बताए जाते हैं और दो ही अयोगवाह होते हैं हिंदी वर्णमाला में। एक तो अंग जैसे हम बोलते हैं अनुस्वार, एक होता है आहा जिसे हम कहते हैं विसर्ग। अयोगवाह की परिभाषा आपको ना तो कहीं देखने को मिलेगी। अयोगवाह वे वर्ण यानी कि ऐसे वर्ण, जैसे अगर हम अयोगवाह का अलग अलग विच्छेद करें, अयोगवाह शब्द का आ धन योग धन वाह, इसका मतलब ये होता है, आ का मतलब होता है नहीं, योग का मतलब किसी के साथ योग करना, जोड़ना, और वाह का मतलब होता है बहन करना। यानी कि ऐसे वर्ण जिसे हम किसी अन्य वर्ण के साथ बहन करें तो वो उनके साथ बहन नहीं होते हैं, ये केवल स्वर वर्णों के साथ होते हैं। तो अनुस्वार और विसर्ग ये अयोगवाह की श्रेणी में आते हैं। अयोगवाह वर्णों संख्या दो मानी जाती है। इनका अनुस्वार जो है वो अंग और विसर्ग आहा। इसके बाद संयुक्त व्यंजन, संयुक्त व्यंजन की संख्या चार होती है, छ, त्र, या स्र। तो छ संयुक्त व्यंजन ये इसलिए कहलाते हैं, ये किसी न किसी व्यंजन वर्ण की सहायता से मिलके बने होते हैं। जैसे संयुक्त स्वर आपको बताए थे ए, ऐ, ओ, औ, ये भी किन्हीं न किन्हीं दो स्वरों की सहायता से मिलके बनते हैं, इसलिए वो संयुक्त स्वर कहलाते हैं। और संयुक्त व्यंजन यानी कि ये किन्हीं न किन्हीं दो व्यंजन वर्णों की सहायता से बनते हैं, इसलिए ये व्यंजन वर्ण संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। तो छा जो बनता है का और मूर्धन्य सा के योग से बनता है। इसे हम इस प्रकार से भी तोड़ सकते हैं, का श और आ। यानी सा पे मैंने ये हलंत लगाया हुआ है, यानी कि अब ये आपका हलंत वर्ण बन गया। इससे इस पर जो ह्रस्व आ की जो मात्रा थी वो अलग हो गई। तो अगर आपसे विकल्प में पूछा जाए कि छा का विच्छेद हो सकता है तो इन दोनों में से आपको कोई भी विकल्प दिया हो आप वो सही कर सकते हैं। इसके बाद आपका है त्रा। त्रा के बारे में देखें, ता पे हलंत है प्लस रा, तो ये आपका बनता है त्रा। ज्ञा जो ज्ञा जो हम उच्चारण करते हैं वो गलत उच्चारण करते हैं, ज्ञा नहीं पढ़ना चाहिए, ज्ञा। तो ज्ञा का उच्चारण ज्ञा पढ़ते हैं, ज्ञा पढ़ना चाहिए, क्योंकि जो ये बनता है जा और इया के संयोग से बनता है, के संयुक्त होने से बनता है। स्रा ये तालव्य सा और रा के संयुक्त होने से बनता है। इस प्रकार आपके संयुक्त व्यंजन वर्णों की जो संख्या है वो चार, छः, त्र, ज्ञा और स्रा। इसके बाद हम आपको एक साथ बताते हैं कि हिंदी वर्णमाला में कुल वर्ण कितने हैं और कैसे कैसे इनका सबका निर्धारण हुआ है। तो जो आपके जो हिंदी वर्णमाला से अगर प्रश्न पूछा जाए कि हिंदी वर्णमाला में कुल वर्ण कितने हैं, तो कुल वर्ण बावन हैं, स्वर ग्यारह हैं, व्यंजन तैंतीस हैं, तैंतीस व्यंजनों में पच्चीस स्पर्श, चार अंतस्थ, चार ऊष्म हैं, दो अयोगवाह हैं अंग और अहा, चार संयुक्त व्यंजन हैं, छः त्रग, ज्या और स्र। उत्क्षिप्त व्यंजन दो हैं आपके, ड़ा और ढ़ा, ड़ा ढ़ा। ये उत्क्षिप्त व्यंजन आपके इससे प्रश्न इस तरीके से आता है, जैसे मान के चलो प्रश्न आपसे ये पूछा जाए कि किस विकल्प में उत्क्षिप्त व्यंजन का प्रयोग किया गया। जैसे मान के चलो लिखा हो पढ़ाई, लिखा हो जैसे कढ़ाई, दूसरा विकल्प हो दोनों और तीसरा विकल्प इनमें से कोई नहीं। तो मुझे लगता है कि दोनों ही विकल्पों में उत्क्षिप्त व्यंजनों का प्रयोग किया गया। इसमें भी देखो ढ़ा बना हुआ है, इसमें भी ढ़ा बना हुआ है। तो कढ़ाई यानी कि उत्क्षिप्त व्यंजन वो कहलाते हैं जिनके साथ में ड़ा या फिर ढ़ा, इन दोनों में से कोई भी मिले, ये उत्क्षिप्त व्यंजन कहलाते हैं। उत्क्षिप्त व्यंजन इसलिए इनका जो उच्चारण किया जाता है जीभ के अनुसार, जीभ एकदम से झटके के साथ उत्क्षिप्त होती है, अलग होती है, तो इसलिए ये जो वर्ण हैं उत्क्षिप्त व्यंजन कहलाते हैं कहलाते हैं। अगर हम इन सभी का टोटल करें तो इन सभी का टोटल निकल के आता है बावन। तो हिंदी वर्णमाला में कुल वर्णों संख्या बावन है, स्वर ग्यारह हैं, व्यंजन तैंतीस, दो अयोगवा, संयुक्त व्यंजन वर्णों की संख्या चार है, उत्क्षिप्त व्यंजन वर्णों की संख्या दो है। आप को इस वीडियो के आगे के जो टॉपिक हैं वो कल की वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।